सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागत है दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक कॉम्बिनेशन टेबलेट के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग abdominal area में होने वाले दर्द को ठीक करने के लिए लिया जाता है। इस टेबलेट का कॉम्पोजिशन है drotaverin तथा mefenemic acid. इस drotaverin mefenemic acid combination की टेबलेट की ही पूरी डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे, जैसे कि इसमें दोनों दवाइयाँ क्या है, किस तरह से कार्य करती है, क्या क्या स्ट्रेंथ में मिलाई जाती है, क्या क्या नाम से हम इसको मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, इसके brand name क्या है, इसके यूजेस को पूरे विस्तार से किन दर्द में दिया जाता है, साइड इफेक्ट क्या होता है, इसकी डोज क्या होती है, क्या बच्चों में इसे दिया जा सकता है, ये सभी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको इस टेबलेट के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस टेबलेट में drotaverin एक एंटी स्पास्मोडिक दवा है जो पेट में स्मूथ मसल्स के कॉन्ट्रेक्शन तो तथा क्रैम्प्स को, जो मरोड़ होते हैं, उनको कम करने का कार्य करती है। साथ ही जो mefenemic acid है ये non steroidal anti inflammatory drug है जिसे हम एनएसएआईडी दवा कहते हैं। यह उन केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक करने का कार्य करती है जो पेन तथा सूजन के लिए जिम्मेदार है, और यह दवाइयाँ दोनों मिलकर इस तरह से बीमारी को ठीक करने का भी कार्य करती है। अगर यहाँ पे इन दोनों ही दवाओं की इस टेबलेट में स्ट्रेंथ जाने तो यहाँ पे drotaverin 80 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में तथा mefenemic acid 250 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में इसमें मिलाई जाती है। और जैसा आप सभी को पता है, जब भी दवा हम मेडिकल स्टोर पर खरीदते हैं हमें कुछ इसके brand name की आवश्यकता होती है, और जो इसके पॉपुलर brand name है उसमें Drotin M tablet, Drotikind M tablet, Lysospas tablet, Doverin M tablet तथा Drofem m tablet, ये इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली अवेलेबल मिल जाएगी। और हो सकता है इनके अलावा भी किसी अन्य नाम से आपको ये टेबलेट मिले, क्योंकि जो दवा की ब्रांड होती है एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग अलग अलग होती है। कोई भी टेबलेट आपको मिले उसे खरीद सकते हैं, क्योंकि सबका कॉम्बिनेशन जो है drotaverin तथा mefenemic acid ही होता है। अब वीडियो में अगर इस टेबलेट की यूजेस को जाने, किन किन बीमारियों में इसका दिया जाता है, तो drotaverin तथा mefenemic acid combination को टेबलेट है इसका प्रयोग स्टोमक एरिया में होने वाले जो दर्द है उसको ठीक करने के लिए लिया जाता है। जैसे यदि कोई महिला है जिसको पीरियड्स के दौरान पेट में दर्द हो रहा हो, क्रैम्प्स हो रहे हो या उसको लोअर बैक पेन हो रहा हो, तो इन स्थिति में ये drotin m tablet महिला को दी जाती है। इसके अलावा यदि कोई मरीज है, चाहे वो पुरुष हो या महिला, उसको इनडाइजेशन की वजह से, अपच की वजह से उसको पेट दर्द हो रहा हो, तब इसे दिया जा सकता है। किसी व्यक्ति को, मरीज को दस्त लग रही हो, दस्त के कारण जब मरोड़ होते हैं, पेट में क्रैम्प्स होते हैं, तो बहुत तेज दर्द होता है, तो उस दर्द को ठीक करने के लिए इसे दिया जाता है।
किसी को अगर पथरी की समस्या हो, जैसे किडनी स्टोन हो या गाल ब्लैडर स्टोन हो, तब भी तेज़ दर्द होता है तो उस दर्द को ठीक करने के लिए इसे दे सकते हैं। या किसी व्यक्ति को किसी अन्य रीजन के कारण पेट में मरोड़ चल रहे हो, क्रैम्प्स हो रहे हो, तब भी इस समय यह टेबलेट दी जा सकती है। ओवरऑल पेट में किसी भी प्रकार का अगर दर्द हो तो उस दर्द को ठीक करने के लिए drotaverin तथा mefenemic acid कॉम्बिनेशन की टेबलेट मरीज को दी जा सकती है। अब वीडियो में आगे इस टेबलेट के साइड इफेक्ट को जान लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति को इसके अनडिजायरेबल इफेक्ट मिलते हैं तो वो क्या क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को नोजिया तथा वोमिटिंग होना, उल्टी मतली होने जैसी समस्या हो सकती है, दस्त लग सकती है, अपच की शिकायत हो सकती है, साथ ही ड्राई माउथ, मुंह में सूखापन लग सकता है, बहुत ज़्यादा प्यास लग सकती है। इसके अलावा किसी किसी व्यक्ति में शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ भी हो सकती है और आहार नाल में जलन जिसे हार्टबर्न कहते हैं, यह भी एक समस्या साइड इफेक्ट में देखी गई है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके और यह टेबलेट फ्यूचर में आप नहीं लें। अब वीडियो के लास्ट में इसकी डोजेस को जान लेते हैं, कितनी मात्रा में दी जाती है और क्या है बच्चों को दी जा सकती है। तो एडल्ट के लिए अगर डोज की बात करें तो एक टेबलेट दिन में दो बार दी जाती है और ज़्यादा समस्या हो तो दिन में तीन बार भी दी जा सकती है। इस टेबलेट को हमेशा खाने के बाद में लेना चाहिए और सामान्यतः जो इसका ड्यूरेशन होता है तीन दिन से लगाकर पाँच दिन होता है और कई बार अगर एक टेबलेट लेने से आपको दर्द ठीक हो गया हो तो ऐसे उसमें भी इसको लिया जा सकता है। और अगर बच्चों में बात की जाए तो यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र छः साल से लगाकर बारह साल तक की है तो उनमें आधी टेबलेट दी जा सकती है, उसे एसओएस में जब दर्द हो एक टेबलेट दे दे और यह इसे दिन में दो बार भी दिया जा सकता है। बच्चों में भी इसे टेबलेट को खाने के बाद ही देना होता है। और अगर यहाँ पे प्रेगनेंसी में बात करें तो प्रेगनेंसी जो अर्ली प्रेगनेंसी होती है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, उनमें अवॉइड ही की जाती है। फिर भी यदि आपको डॉक्टर एडवाइस करे तो आप लेटर प्रेगनेंसी में ले सकते हैं। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी Drotin m tablet के बारे में, जिसका कॉम्बिनेशन है drotaverin तथा mefenemic acid. उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची अगर वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दो, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मैं सभी वीडियो मुफ्त में देख सके। आप तो अपने दोस्त मोहित आदिश के साथ देखिए अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.